असलाम अलेकुम नमस्कार सस्रिया काल इंगोज इवनिंग मैं हूं अर्जु काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ओफ यू हमें जी आज बारत से जॉइन किया है विकरम सिंग जी ने जो के एक्स डीजी उपी प्लेस हैं आप सब देखते रहते हैं विकरम साब को और हम बहुत कुछ सीखते हैं सर आप से थैंक यू सो मच क्या जा पाए थैंक यू अर्जु जी सीखने का मौका तो और एक अधिकार मे प्रोफेशनल लाइफ हो सब में आप अराम से रहें और खुश रहें और सर सबसे पहले हम वैसे बात एक अजीब सी है मैं मुझे हसी भी आ रही है और पूछना भी चाह रही हूं लेकिन ये के लोग मुझे बड़ा घुसा हो जाएंगे अगर वो कहेंगे हसी हो रही है कि ह हमारी जो पॉलिसी है का ये नेशनल सेकुरिटी पॉलिसी उसमें कहा गया है कि जी सौ साल हम चाते हैं कि भारत के साथ कोई लड़ाई जगड़ा ना हो टरम्स अच्छे हो ट्रेड हो तो कैर अगर हम कुछ साल भी अगर हम कर पाएं तो बड़ी बात है सौ साल तो मुझे न बहुत जादा खुश है और मैं भी बहुत जादा खुश हूँ कि मुझे उमीद नहीं थी कि इतना उंड़ा बयान आ सकता है लेकिन अगर आया है तो हम एतबार करें और उमीद करें कि ये साफगोई से दिया हुआ बयान है लेकिन हमने आगे के सौ दिन नहीं देखे हैं औ और ये भी तो हमें देखना है कि जेंज जियो पुलिटिकल सिचुएशन जो आई हैं हमारे माली हालात क्या हैं और सामने हमें होराइजन में दिखाई क्या पड़ रहा है उसके बद्दे नजर हमारे पास रास्ते क्या थे मैं ये कहता हूँ कि आज अगर मैं कहूं कि पूर तो किया एक संगे बुनिया तो डाली आपने कहा तो सही सौ साल के बारे में और जियो पुलिटिकल सिचुएशन जिस तरीके से बदल रही है पहले पांच साल दस साल की बात होती थी फिर धाई साल की बात हुई फिर एक साल की बात हुई और अब तो जैसे वन डे क्रिकेट 2020 का जमाना आगे है 100 years किसमें देखा है हाला जिस तरीके से बदल रहे हैं लेकिन जिस तरीके से हालात सौधी अरेबिया और दुबई और इस्लामिक वर्ल्ड और मिडल इस्ट में बदले हैं योरोप में बदले हैं अमरीका में बदले हैं और जो नई फ्रेंशिप्स आ रही ह अफ़ानिस्तान की वज़े से जो चेंजेस आए हैं उसके बदे नज़र शायद और मैं फिर इसकी बहुत बहुत इसको वेलकम करूंगा कि पाकिस्तान का 100 साल तक वो हिंदुस्तान के साथ आमन चाहता है कोई जंग नहीं चाहता है और ट्रेड और कामस को बढ़ावा देन चाहता है इससे जादा खुश्खबरी क्या हो सकती है लेकिन इसको जब तक अमली जामा नहीं पहनाएंगे या जब तक इसके सबूत नहीं देंगे ये जो उन्होंने कहा है कौल फैल में कोई अंतर नहीं है कोई फरक नहीं है जो कह रहे हैं वहीं जबागा थीक है रहें सा तो बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी पाकिस्तान के लिए भी और हिंदुस्तान के लिए भी लेकिन साथ ही हमने देखा कि हमारे जो फॉरिन मिनिस्टर है शाम एमुद कुरेशी साब वो स्पेन के विजिट पे थे और वहां उन्होंने कश्मीर का बिलकुल नाम नहीं लिय या और इस चीज़ को यह भी हाँ पे काफी लोग बात कर रहे हैं क्या ये भी एक स्टेप है उस तरफ के हम कश्मीर को थोड़ा सा साइट पे करके और अपने टर्म्स बेतर करने जा रहे हैं ये बड़ी मुबारक भार आप ते दिये मैं समस्ताओं कि हर हिंदुस्तान पाक भाई भी होनी चाहिए और इसको रेसिप्रोकेट भी करना चाहिए अगर स्पैन जाके उन्होंने कश्मीर का तसकरा नहीं किया तो ये कोई मामूरी चीज़ नहीं है बहुत बड़ी चीज़ है और अगर संग बुनियाद में उन्होंने इस तरीके की महबत और खुलूस डा आफ डन आगे देखिए क्या होता है लेकिन अगर इतनी शुरुआत की है तो वो जो हमारे तमाम हालात है जियो पुलिटिकल चेंजर्स है शायद अमन हमारी अब मजबूरी है जंग कोई एफोर्ट नहीं कर सकता है नहम नपाकिस्तान तो हमेशा से होती रही है कि अगर कश अचानक जो तब्दीली आई है उसकी क्या वज़ा हो सकती है क्या कोई और तीसरा मुल्क हो सकता है जिसने प्रेशर डाला हो चाहिए साउडियर अरब हो या अमेरिका या क्या वज़ा हो सकती है कि all of a sudden हम देखते हैं कि पाकिस्तान का रविया बदला वर रविया क्यों 1947 की 1947 की आज कितने साल होगे 72 73 साल होने को अब आ रहे हैं और सारी दुनिया बदल गई अफगानिस्तान बदल गया क्या था अफगानिस्तान आज से एक साल पहले आरा से 20 साल पहले और इतनी लड़ाई के बाद यूस सार टू के खतम हो गया उसके बाद अमरीका ने 20 साल व रही पैसा, अफगानिस्तान और पाकिस्तान को मिल जाता, तो आज चमन हो जाते दोनों मुल, हकीकत ये है, वो पैसा बिलकुल मद इंतजामी में और बेमानी में और जंग में बिलकुल बर्बाद हो गया, और जो आपने फरमाया है, सबसे बड़ी चीज ये है, कि आज जियो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का नुकसान नहीं है, उसमें सबका नुकसान है, देश्यदगरभी बढ़ेगी, और पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी फॉर्ट लाइन ये है, जो चीज जिसका काम है, उसके पास रहनी चाहिए, फॉज का काम है, लड़ाई और सिक्यूरिटी external aggression को उन्तजाम करना हुकूमत करना फौज का काम नहीं है या commerce और industry में आना फौज का काम नहीं है अगर फौज commerce और industry में आएगी हुकूमत में दखल अंदाजी करेगी तो फौज कहा रही थे और इसलिए वो जो काम हमारे हुक्मरानों का है जो हमारे political leaders का है वो काम उनको करने दे फौज अपना काम करें और जो हमारे political leaders है वो अपना काम करें पाकिस्तान की बदकिस्मती क्या है कि चाहे मिया नवाज शरीफ हो या और भी को उनसे पहले political leaders थे और आज भी फौज ने उनको कभी खुली हवा में सांस लेने का मौका ने जे मेरी बाते बुल लग सकती है लेकिन जो दुनिया में और हंदोस्तान में perception आ रहा है आरजू जी वो ये आ रहा है कि फौज का अपने जो उसका जो दाइरा है उससे कहीं आगे जाकर कि वो काम कर रही जो की मुनासिब नहीं है पाकिस्तान की आदी मुसीबतों की जड़ पाकिस्तान की फौज है अगर वो सिर्फ अपनी बैरक्स में रहे अपना काम करे अपनी सलाहियत आगे बढ़ाए तो बहुत अच्छी बात है लेकिन वो फौज के काम करके ट्रेड और कामर्स और इंडस्ट्री में पीड़जा बिचना फौज का काम है पौज का काम वे जो इस तरीके की प्रॉक्सी वार की शुरुआत की मुझे पूरा यकीन है क्योंकि मेरे तो बहुत दोस्ते है पाकिस्तान में कभी कोई नहीं चाहता है कि इस तरीके की दहशतगर्दी हो। दहशतगर्दी एक जंग का एक तरीका है। तो नया है, पिछले 25 साल में जादा चला है ये फौज का ही चलाया हुआ है फौज नहीं चला दिया और आज पाकिस्तान की जो शर्बिंदगी पूरी दुनिया में बैनोल अक्वामी ब्रादरी में हो रही है क्यों हो रही है मदरसा और दह्शत गर्दी उसको शुरुआत किस ने किया है क्या बेन जीर भुट्ट वो अपने हाथ उनके हाथ साफ नहीं उन्हों बलकि इकबालिया बयान तक दिया कि जो दो चार जो बहुत ही नाकाबले बरदाश्ट जो इंसिडेंट्स हुए थे उसमें उन्होंने इकबालिया कि ये तो हाँ हम लोगों ने कराया था तो फौज अपना काम करे वो ऐसे काम ने करें कि पाकिस्तान की जड़ काटने की कोशिश करने लगी ने इस दर बिलकुल परवेज मुशेरा साफ की स्टेट्मेंट्स मौजूद हैं रिकॉर्ड पर हैं कि उन्होंने कहा कि हमने जिहादी तयार किये हमने जिहादी बेजे लेकिन अब उस टाइम से लेके और आज के वक्त तक में जो जिहादी उन्होंने तयार किये थे बलकर उनसे भी पहले जिया उलहक के जमाने से जो कुछ चला आ रहा था वो अब बहुत जादा बढ़ चुका है जो जो कहना चाहिए कि जो काम हमने को शुरू किया था वो खुद हमारे कंट्रोल में नहीं आ रहा तो पहले भी कई बार कोशिश की गई कि भारत के साथ टर्म्स अच्छे हो और फिर कोई ना कोई हासा ऐसा हो गया जिसकी वज़ा से फिर दोबारा से वो चीज़ आगे नहीं बढ़ पाई आपको लगता है कि अब पाकिस्तान उन सब चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे इसलि आर्जो साहिवा अब उनके पास पाकिस्तान के पास कोई और रास्ता नहीं कंट्रोल करना पड़ेगा अब पाकिस्तान का मस्तग्मिल मुझे बहुत साफ और उंदा दिखाई पड़ रहा है और कोई भी उसकी अगर आड़े आता है तो पूरा पाकिस्तान पाकिस्तान की व उल्ला, बहुम्मद, उमर इस तरीके के लोगों को मौका दिया गया, पनपने का, या तालिवान को हमने ऑक्सिजन दी, उनको रसद और पैसे दिये, ये बहुत ही गहर मुनासिब था, लेकिन अब दुनिया के सामने पाकिस्तान बिल्कुल एक्सपोज हो चुका है, आपके सा टैंक, ये लोग जो मैटर करते हैं पाकिस्तान के लिए, और ये लोग जो जानते हैं, ये आखिर इनों किसका मुनाफ़ है, आज पाकिस्तान की बदहाली जो है, इन जिहादियों ने की है, कि एकॉनमी को बिल्कुल खतम कर दिया, एकॉनमी को खतम ही नहीं कर दिया, इनों 五 terchs 60 में पाकिस्तान हिंदुस्तान से आगे था उसकी प्रॉस्पेरिटी हंदुस्तान से जियादा थी क्या वज़ा है कि 60 के बाद आज पाकिस्तान के पास जो टोटल foreign exchange wray सिर्फ 14 billion डालर्स का है पाकİस्तान का GDP हमारे एक छोटे से स्टेट महाराश से भी हलका है महाराश का जीडिपी 386 मिलियन डॉलर है पाकिस्तान का गالवन 278 मिलियन डॉलर से आखे कही ने कहीं तो बहुत बड़ी गलती हुई है और सबसे बड़ी गलती यह सिर्फ मही नहीं कहा रहा है पूरी दुनिया चीख की कि ये कह रही आजू साहिवा कि इसमें दह्षतगरदी का हाथ है पाकिस्तान की दस्तिगारी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की इंडस्ट्री में इतनी डेप्ट और पोटेंशल है कि वो आज भी अपने एक्सपोर्ट्स हमसे बहुत पाकिस्तान को ये क्या वज़या है पाकिस्तान ने कितना पुना ना मिलकूर बंगला देश नया जंग ने उसको बिलकुल नेस्तनाबूत कर दिया आज बंगला देश जो है कितना हागे निकल गया और यही हसन निसार साब का दूसा लतीफा कि गालेबन 1955 के आसपास अमरीक ही थसक के साथ कहा तुम बंगलीओं के लिए तो केले के दरख थी काफी है यह शरीफों के लिए यह सब साद व सामान शरीफों के लिए आया तुमनों तो समझोगी मैं इसका इसका इसे करते हैं लेकिन गरूर इनसान को कही का नहीं चोड़ता है कहाँ पर आज देखे स्टेटमेंट उन्होंने दिया है उस पे काफी अंगामा हुआ हुआ है यहां पर और उनको अदात ने भी बुला लिया है कि उनका कहना था कि जो भी डेमोक्रासी का नाम ले पाकिस्तान में उसको फारिंग स्कॉर्ट के आगे खड़ा कर दिया जाए और गोली के पैसे उसके कबजा कर लीजिए यह कुछ मुनासिवाद नहीं कि हसन साब ने लेकिन फिर भी आपको क्या लग रहा है सर कि अभी जो स्टेटमेंट जैसे दी गई है पॉजिटिव किसम की इंदुस्तान के लिए पाकिस्तान की तरफ से तो क्या भारत भरोसा करने को तयार है भारत एक ब बटन मैं बतादू मैं बहुत यहां दोस्त हैं और अगर मैं कहूं कि उन में 15% के रिष्टेदार immediate first cousin second cousin's पाकिस्तान में और यही हल पाकिस्तान के लोगों के हमारे यहां रिष्टेदानिया हैं हम किसके उपर बांब फिकेंगे किसका फून बहाएंगे अपना पहले किसी और का बाद में है, चाहे पाकिस्तान हमारे पर बाम विरा है, हम पाकिस्तान को, हमारा ही भएगा, साजा कुन भएगा, इससे ज़्ञादा ख diferentes किसी नहीं होगी हिंदोस्तान ये पाकिस्तान में, अगर इसके उपर दोनों मिलक अमल, अमली जामा पहिआए. पांकिस्तान ने एक पहल की है, हिंदस्तान को बड़े भाई होने के माने यही है, कि दो कर ओर आगे बढ़के देखे कि क्या खिभर कर सकता है, क्या चीज़ें, को कि ताली दोनों हाँ कमर्स पे आप यह सी भी देख लीजिएगा काफी आसू पुछ जाएंगे पाकिस्तान के भी और हमारे भी ट्रेड और कमर्स को भी अगर हम थोड़ा मुस्ट फेवर्ट कंट्री का अगर हम स्टेटस दे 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 या हम इस तरीके की कुछ सहूलियात दे दे इंडस्ट्री को हम थोड़ा सा मौका दे दें ग्रो करने का ट्रेड और कमर्स को दे दें सिर्फ इतना ही करने कि हमा बजरिये पाकिस्तान कोई भी देश्टगर्जी कश्मीर पे नहीं होगी मैं समझता हूं इससे बड़ी सहूलियत चाहो सकती है ये तो इतनी बड़ी एक लाइफ लाइफ ला पाकिस्तान की तरफ है कि हम वह ले लेंगे और हम उसको भी अपने साथ मिला लेंगे फिर गिल गिल बलतिस्तान का नाम भी लिया जाता है और कई तरह की यह बात है बात teen का अंच दो अरजू साहिबा यही कहती है कि अगर पाकिस्तान ने इतना बड़ा गैरेंटी कार्ट सौ साल का दिया है तो कम से कम बड़े भाई की जिम्मेदारी की ऐसा कोई काम न करे कि छोटे भाई को तकलीफ हो या उसको दहशत हो या उसको कोई रंज हो अगर छोटे भाई ने इतनी बड़ी सहुलियत दी है तो बड़े भाई के भी कुछ फर्ज है और उसके सबसे बड़ा फर्जी है कि ऐसा कोई काम या ऐसी कोई हरकत न करे जिसे छोटे भाई को तकलीफ हो और से साथी लास्ट में मैं आप से पुछना चाहूंगी कि हमारे जो प्राइम मिनेस्टर एमरान खान साब उन्होंने कहा कि जी हमारी एकॉर्णमी जो है यानि पाकिस्तान की एकॉर्णमी अभी भी भारत की एकॉर्णमी से बेतर है आप इस बात से एगरी करेंगे क्या आरजु साहिबा चोटा मोटा हम मैं कुलिस में रहां चत्तिस साल हमारी शोहरोते नाम क्या है जो पाकिस्तान में है वही हिंदुस्तान में जूट उतना बोले जतना की आदमी एदमार कर ले पाकिस्तान की आवाम बहुत सहीन है और सच को जानती है 19-20 का हम फरक करें यहाँ पर जो हमारा foreign debt है आज GDP से जादा है और इन हालात में हम IFA के सामने एक billion dollar के लिए गिर गिरा रहे हैं साओधी Arabia से तीन billion dollar के लिए हम सहुलिते रहे हैं 4% interest के उपर और वो भी जो जाएगा तो साल बर तक State Bank of Pakistan में साल बर रहेगा यह GEO News बता रहा है मैं नहीं कह रहा हूँ इसके अलावा जो पाकिस्तान के जो हालात और बेव से पैर के बयानात एक वजीर साफ फरमाते हैं कि ज़रा कम खाईए उससे जो है माली हालात पाकिस्तान की ठीक होगी अब इस तरीके के बचकाने जवाब ये रिस्पॉंसेज की उमीद नहीं की जाती है पैट्रोल के दाम सबसे सस्ते हैं कहां सस्ते हैं मैं इस वक्त लखनों में हो आर्जू साहिवा आपके घर के बहुत नजदीक 95 रूपे लिटर यहां पे पैट्रोल है 86 रूपे लिटर डीजल है मैं ज़नी सबस्ताव आपने चेक कर लिजे मैं आपको शड़न्दा नहीं करना चाहूंगा लेकिन पाकिस्तान में इससे कहीं ज़ादा है जबकि आपका क्रूड का दाम क्योंकि जो कॉस्ट है वो कम है जबकि पाकिस्तान में क्रूड सस्ता था जाहिरे टैक्सिस इतने ज़्यादा लगा दिया है आप स्टॉक एक्स्चेंज ले लीजिए आप कहा मुश्किल से 260 बिलियन का स्टॉक एक्स्चेंज है हिंदुस्तान का तो है कई इंडस्टी इंडस्टी उस से ज़्यादा उसकी हूलडिंग है और इस पे ये कहते हैं इमरान साहब का वो पाकिस्थान के हां को ये उनों बयान दिया था रावलपिंडी चेम्र आफ कॉमर्स एड इंडस्टी जमें और वहां पर उन्होंने शायद confidence building measure में खुश फहमी में कह दिया होगा, नियत खराब नहीं अगर अच्छी ही है, लेकिन नियत भी अगर अच्छी है, अब इमरान साहब के दो लतीफ है, और उन्हों का मैं हिटलर को बहुत, बताने को हिटलर के बहुत मतासिर हैं, लेकिन हमे दूसरा उन्होंने एक ये कहा था, कि इमरान साहब हमें क्या कहा हूं, उसके दूसरा शो करना पढ़ेगा, कि जर्मनी और जापान का बॉर्डर एक है, हमें लगता कभी कभार प्रेसिदेंचल एडवाइजर को एटलस और गलोब दिखा देना चाहिए, इसका बॉर्डर कह लगता है, इंदोस्तान पांकिस्तान का तो लगता है, लेकिन जर्मनी जापान हजारों किलो मीटर दूर है, कोई बॉर्डर नों का लगने का कोई सवाल है, बैराल, इमरान साहब अच्छे क्रिकेटर है, एक खिलाडी दिल का बड़ा साफ होता है, वो उससे उमीद की जात और इमरान साहब क्यों, पूरा मुल्क और हम सब हमारी गुड विशेज पाकिस्तान के साथ है, हमारी मुबारबाद पाकिस्तान के साथ है, खुब तरक्की करें, सब लोग खुश रहें, और दोनों भाई छोटे भाई, बड़े भाई बिल करके और आगे तरक्की करें, क्य इस चीज़ को दोनों करने के शराब भी हराम है और रिश्वत भी हराम है तब पाकिस्तान तरक्की करेगा लेकिन ये नसीयत निसासार की ये दोनों मुलकों पर लागू होनी चाहिए बिलकुल सर और यही मैं कहना चाहूंगी लासमी के सिर्फ स्टेटमेंट देने से कुछ न पाकिए में जाते हैं इसलिए हमें उसके उपर काम भी करना पड़ेगा सिर्फ बात कर देने से जो है वो ये जारे मसले हल नहीं हो जाएंगे क्योंके दोनों तरफी जो है वो कोई एक दूसरे को पर ट्रस्ट करने को भी मुझे नहीं लगता कि इतना जल्दी तयार हैं मैंने हमेशा पहले दिन से जो है वो चाहा के दोनों कंट्रीज के बीच में जो है वो रिलेशन्स अच्छे रहें बाकी तोड़ी बहुत खटपट तो घर में भी चलती रहती है लोगों के तो कोई खास बात नहीं है लेकिन जादा टेंशन ना होतो अच्छा है बहुत शु अबिए अपी रिवर टु यह फैमली और एब बाकिस्तान इंदा ना या घंक यु स्वाच वंच इंद बाकिस्टान इंद है यू मचे थे थींद धान्ड पर्लिट रहें थीं आओंड यूंचारे को श्यूशाय थाग्जिकरत तो चाहिए, हम आज ग्राप मुपश को इस